हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है polytechnic JEE classes में। हम पढ़ते हैं applied physics. आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट किए वर्क पावर एंड एनर्जी का पार्ट वन वीडियो, जिसमें आज हम दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे जो कि एग्जाम में सौ परसेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक, तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। The electrical resistance of insulator is, the electrical resistance of insulator is, तो इसका क्या हो जाएगा? इन्फिनाइट, इन्फिनाइट हाई, यानी option number D, D is the right answer. Next question, एक के डब्ल्यू एच किलो वाट घंटा बराबर कितना जूल होता है? ये तो जानते हैं एक किलो वाट घंटा बराबर कितना जूल होता है, तो तीन दशमलव छः गुना दस के पावर छः जूल। कहाँ है? तो option number C is the right answer. Next question क्या है? Which of the following gases are filled in electrical bulbs? जो इलेक्ट्रिकल बल्ब हैं उनमें कौन सी गैस भरी जाती है? तो जानते हैं इलेक्ट्रिकल बल्ब में निष्क्रिय गैस भरी जाती है। ठीक, तो देखिए इनमें से कौन निष्क्रिय गैस है? हीलियम और नियॉन निष्क्रिय गैस है तो नहीं, ये नहीं होगा। देखिए आर्गन एंड हाइड्रोजन, आर्गन तो है लेकिन हाइड्रोजन नहीं है, इसलिए ये भी नहीं होगा। आर्गन एंड नाइट्रोजन तो ये भी नहीं होगा, तो बचा बी, तो B is right answer. Neon and argon एक निष्क्रिय गैस है, इसलिए option number B. Next question, electrical potential is a, क्या होता है? स्केलर क्वांटिटी होते हैं कि वेक्टर की नित्य स्केलर और नॉन वेक्टर, तो इसका क्या हो जाएगा आंसर? तो ये होते हैं scalar quantity. Option number A is the right answer. Next question क्या है? The curve representing Ohm law is, जो ओम लॉ तो जानते हैं तो क्या होते हैं? Linear. Option number A is the right answer. Next question क्या है? Resistance is a measure of the mental opposite opposition to. Option चार को दिया गया है, ए में वोल्टेज, बी में है करंट, और सी में इलेक्ट्रिकल फोर्स और डी में मोमेंटम और प्रोटॉन्स। तो इसका देखिए आंसर क्या होगा? तो इसका होगा करंट। करंट को मेजर करता है रेजिस्टेंस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, electrical current is defined as a flow of. Electrical current is defined, option देखिए ए में क्या है, electrical change of the unit of volt per second, protons is unit proton per second, electrical change in unit of coulomb per second, electrons is the unit of electrons per second. तो इसका आंसर दीजिए आप लोग, तो यह होगा, इसका राइट आंसर होगा option number C, electrical electrical change in unit of coulomb per second. Electrical current क्या होता है, आई बराबर जानते हैं ना क्यू बटा टी, क्यू हो गया कूलम्ब, टी हो गया यानी टाइम यानी सेकेंड, तो इसलिए इसका option number C is right answer. Next question है, when will be the current flow in a circulate क्या होता है, इसका देखिए आंसर क्या होता है। ए में दिया है a switch is close, a switch is open, switch is open और क्लोज, नन ऑफ these. तो इसका देखिए आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, a switch is close, option number A is right answer. Next question क्या है, question number nine, instrument use to the measure resistance, measure resistance, तो इसका आंसर हो जाएगा ohm meter, ohm meter is the right answer. देखिए वोल्ट मीटर क्या होता है, जो विभवांतर को मापता है। ए मीटर क्या होता है, जो धारा को मापता है। ठीक, question number ten, unit of specific resistance, जिसको इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस भी कहते हैं, इसका यूनिट क्या होगा, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का यूनिट क्या होता है, तो ये होता है ओम मीटर। और रेजिस्टेंस का यूनिट पूछ देता तो क्या होगा, तो रेजिस्टेंस का यूनिट क्या होता है, रेजिस्टेंस का यूनिट सिर्फ ओम होता है, जिसे इस प्रकार सूचित किया जाता है। और रेजिस्टेंस बराबर क्या होता है, आर बराबर क्या होता है जानते हैं, देखिए वी बराबर होता है आई आर, ओम के नियम से, तो आर बराबर क्या होगा, वी बटा आई। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो आज हमने दस क्वेश्चन किए। हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक बाय।